Hello everyone, this is Noor Hasan from Digital Noor. इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से आप अपने Competitor को पता करते हो। ऐसे Competitor जिसके डोमेन अथॉरिटी बहुत कम है, जिसका रेपुटेशन गूगल में बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी वो साइट जो है रैंक कर रहा है। डोमेन अथॉरिटी के बारे में मैंने अपने पिछले दो वीडियो में भी बता चुका हूँ। उस दोनों वीडियोज़ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्लस आई बटन पर दे दूँगा, उसे ज़रूर चेक कीजिएगा। तो ऐसे वेबसाइट जिनका डोमेन अथॉरिटी बहुत ज़्यादा नहीं है और अभी नए हैं, फिर भी वो बहुत सारे keywords पर रैंक कर रहे हैं। अगर आप वैसे वेबसाइट से अपने keywords को टारगेट करोगे और लो डिफ़िकल्टी keywords को पिक करोगे तो उन keywords पर आपको रैंक करना बहुत ज़्यादा आसान होगा। ये पार्ट टू है। पार्ट वन में मैंने बताया था, अगर आपको Competitor का वेबसाइट्स का यूआरएल पता है तो उसको किस तरह से सर्च करना है। आई बटन पर आपको यूआरएल दिख रहा है, उसे ज़रूर आप देखिएगा इस वीडियो के बाद। इस पार्ट टू में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आपको Competitor पता करना है, प्लस उसके बाद उसके जो keywords है जिस पर वो रैंक कर रहा है वो आपको पता करना है। अब हम यहाँ पर यूज़ करेंगे कंटेंट एक्सप्लोरर को। इससे पहले हमने कीवर्ड एक्सप्लोरर को यूज़ किया, साइट एक्सप्लोरर को भी यूज़ किया, लेकिन अब हम देखने वाले हैं कंटेंट एक्सप्लोरर को किस तरह से यूज़ करते हैं। कंटेंट एक्सप्लोरर को आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद या तो आप वहाँ से क्लिक कर सकते हो या फिर यहाँ पर आप ऑप्शन देख रहे हो, मैंने बताया था site explorer, keyword explorer and content explorer, तो यहाँ पर भी आप क्लिक करके कंटेंट एक्सप्लोरर पर जा सकते हो। हेल्थ एंड फिटनेस के नीच पर काम करना है तो आपको पहले फाइंड आउट करना है कि कोई ऐसा वेबसाइट जो कि वीक हो, नया हो, फिर भी वो किसी ना किसी keywords पर रैंक कर रहा है गूगल में। तो सबसे पहले आपको उस वेबसाइट्स का बारे में पता करना है, तो आपको यहाँ पर अपने नीच के रिलेटेड जो कीवर्ड है वो यहाँ पर यूज़ करना है। सपोज मैं लिखता हूँ वेट लॉस, वेट लॉस के ऊपर मैं मैं सर्च करूँगा यहाँ से। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर बहुत सारा रिजल्ट्स आ रहा है, अराउंड टू मिलियन रिजल्ट्स है, मोर देन टू मिलियन। लेकिन आपको सब वेबसाइट्स के ऊपर टारगेट नहीं करना है, यहाँ पर आपको बहुत सारा एडवांस फिल्टर करना है। मैंने जैसे कि पहले वीडियो में बताया था, आप किस तरह से देख सकते हो कि एडवांस फिल्टर कंटेंट एक्सप्लोरर में यूज़ करते हैं। तो एडवांस फिल्टर पे आपको यहाँ पर यहाँ पर ऐड फिल्टर का जो आपको बटन दिख रहा है यहाँ पर, पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर जो पहला जो ऑप्शन है रेफरिंग डोमेन्स, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर मैक्सिमम फाइव सेट करना है आपको। उसके बाद आपको दूसरा फिल्टर लग, फिल्टर लगाना है organic traffic. Organic traffic minimum हमें ऐसा वेबसाइट्स के रिजल्ट्स देखना है जिसका मिनिमम ट्रैफिक हंड्रेड हो। उसके बाद फिर से ऐड फिल्टर पे क्लिक करना है और तीसरा फिल्टर हमें लगाना है डोमेन रेटिंग। डोमेन रेटिंग हमें सेट करना है मैक्सिमम फाइव। ऐसा हमें वेबसाइट्स का रिजल्ट्स चाहिए जिसका डोमेन अथॉरिटी मैक्सिमम जो डोमेन रेटिंग है वो फाइव हो।
अब हम जो यहाँ पर रिजल्ट्स देखेंगे वो अराउंड 1181 हो गया। कहाँ 2 मिलियन यानी 20 लाख से ज़्यादा था, अभी आपको 1000 के करीब में पेजेस दिख रहा है। लेकिन इसमें आप और भी फिल्टर लगा सकते हैं। अगर आप समझो कि हिंदी ब्लॉगर हो और आपको हिंदी में काम करना है तो यहाँ पर आप हिंदी का भी ऑप्शन है, आप यहाँ पर फिल्टर कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट करता हूँ, इंग्लिश में भी वैसे बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं जो आप देख रहे हो, इसका डी आर जो है फाइव है, रेफरिंग डोमेन वन है। मतलब ये सब एक्चुअली ये समझो तो वीक वेबसाइट्स है। इसका आप अगर कीवर्ड को टारगेट करते हो और अपने ब्लॉग में इन्हें यूज़ करते हो तो इसमें आप ईजिली रैंक कर पाओगे। मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ हिंदी में। हिंदी में एक्चुअली बहुत लेस कॉम्पिटिटिव होता है। हिंदी में मैं आपको दिखा रहा हूँ। हिंदी में यहाँ से मैं क्लिक कर दूंगा लैंग्वेज के ऑप्शन से। अभी आप देखो सिर्फ टेन पेजेस दिख रहा है। अब बिलीव मी, ये जो टेन पेजेस आपको जो वेबसाइट से यहाँ पर दिख रहे हैं बहुत ज़्यादा वीक हैं और इनके आप अगर keywords को टारगेट करोगे, जो लो डिफ़िकल्टी keywords है, लो कॉम्पिटिटिव keywords, इस पर आप ईजिली रैंक कर सकते हो। मैं आपको वो भी दिखाऊंगा किस तरह से। अभी आप सपोज़ मैंने एक वेबसाइट्स को लिया, मिश्री हिंदी, इसका जो डोमेन रेटिंग है ज़ीरो दिखा रहा है और रेफरी रेफरिंग डोमेन जो है वन दिखा रहा है। इसको अगर आप ओपन करो और इसके सिर्फ वेबसाइट्स को आप कॉपी करके उबेर सजेस्ट में फेंको, पूरा नहीं, सिर्फ वेबसाइट्स का जो पेरेंट जो यूआरएल है डॉट इन तक, उसको अगर आप कॉपी करके उबेर सजेस्ट में सर्च करते हो तो इसका डोमेन स्कोर सिर्फ टू है, सिर्फ टू। गाइज आप समझ सकते हो टू का मतलब ये बहुत ही नया वेबसाइट है, ये ज़्यादा हाई डोमेन रेटिंग नहीं है। गूगल का जब आप देखोगे और यूट्यूब का जब आप देखोगे, बड़े-बड़े वेबसाइट्स का देखोगे, उन लोगों का मोर देन फिफ्टी होता है, अराउंड नाइन्टी एटी ऐसे होता है। तो ये टू जो है ये आपको इंडिकेट कर रहा है कि कितना ये नया वेबसाइट है। और इसका ऑर्गेनिक मंथली ट्रैफिक देखो फॉर अराउंड ट्वेंटी वन थाउजेंड है। गाइज इसका डोमेन रेटिंग सिर्फ टू है और जो ऑर्गेनिक मंथली ट्रैफिक है वो अराउंड ट्वेंटी वन थाउजेंड है। आप सोच सकते हो कि कितना अच्छा ये रैंक कर रहा है। इससे अगर आप keywords पता कर सकते हो तो आपके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इस, और आपको बल्क में यहाँ से keywords मिल जाएगा, क्योंकि ऑर्गेनिक कीवर्ड जो है ये अराउंड sixteen thousand six hundred sixty five keywords organic keywords पर ये रैंक करता है ये वेबसाइट। अभी हम देखेंगे किस तरह से इसके वेबसाइट से हम keywords को निकाल सकते हैं और वो भी लो कॉम्पिटिटिव keywords को। तो इसके जस्ट हम पेरेंट जो यूआरएल है डॉट इन तक या डॉट कॉम तक जो भी होता है, इसको आप कॉपी करो। किसी किसी का डॉट कॉम होता है एक्सटेंशन तक आप उसको कॉपी करो। कॉपी करने के बाद अब हम कंटेंट एक्सप्लोरर में हैं। अभी हमें जाना है, फिर से बैक करना है Ahrefs के जो होम पेज है उसमें, और आपको अब यूज़ करना है साइट एक्सप्लोरर। साइट एक्सप्लोरर में आपके आपको इसको पेस्ट कर देना है, जैसा कि मैंने पार्ट वन वाले वीडियो में भी बताया था। पेस्ट करने के बाद आप देखो यहाँ पर जितना भी डिटेल है, जितना भी हेल्थ है इसका seo हेल्थ, वो सब दे देगा। अराउंड 43 लैक्स है, 43 लैक्स, 4 मिलियन से भी ज़्यादा इसका ए आर रैंक स्कोर है। ए आर स्कोर जितना ज़्यादा होगा तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, उसके keywords को आप आराम से लेकर के रैंक कर सकते हो। अभी आपको यहाँ पर प्रेस करना है ऑर्गेनिक keywords के ऊपर। इसके बाद हम यहाँ पर बहुत सारा फिल्टर्स लगाएंगे। अभी आपको देख रहा है 10,000 प्लस यहाँ पर सर्च रिजल्ट्स। यहाँ पर हम कीवर्ड डिफिकल्टी जो हमारा है वो 5 सेट कर देंगे और वर्ड काउंट जो है लॉन्ग टेल keywords चाहिए हमें चूँकि, तो इसीलिए हम लोग जो वर्ड काउंट है वो 4 में सेट कर देंगे। मिनिमम 4 वर्ड काउंट चाहिए हमें। आपको ऐसा कीवर्ड चाहिए जिसमें ये टॉप 5 में रैंक करता हो, तो पोजीशन में आपको जाना है। पोजीशन में जाने के बाद यहाँ पर 1 टू 5 कर देना है। अभी आपको जो भी रिजल्ट्स दिखेंगे ऐसा ही आपको keywords दिखेंगे जिसमें ये टॉप 5 में रैंक करता हूँ। अभी देखो जो सर्च रिजल्ट्स है वो 286 ओनली हो गया। आप गाइस सोचो बल्क में आपको पूरा जो है ये मिल जा रहा है keywords, आपके लिए और क्या चाहिए, कितना अच्छा आपके पास अपॉर्चुनिटी है। आप इन keywords को लेकर के ब्लॉगिंग में seo, अगर आप थोड़ा सा ऑन पेज seo और ऑफ पेज seo में थोड़ा सा ध्यान दे देते हो, यू कैन रैंक ईजिली। अभी हम थोड़ा इसका देखते हैं, इसका जो कीवर्ड डिफिकल्टी स्कोर आप देखो 1 है, ओनली 1 कीवर्ड डिफिकल्टी स्कोर। और जो वॉल्यूम है वो अराउंड 31,000 है। गाइस वॉल्यूम कितना ज़्यादा है इसका, search volume, keyword difficulty only 1 है और ये टॉप 2 पर जो है रैंक करता है। यहाँ पर आपको सर्फ में क्लिक करना है। सर्फ मैंने बताया था पिछले वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा है पिछला वीडियो तो ज़रूर देखिए उसे, सर्फ क्या होता है। सर्फ वो है जो टॉप 10 जो रिजल्ट्स होते हैं गूगल के, वो जो डिस्प्ले करता है रिजल्ट्स, उसको ही सर्फ कहते हैं एक्चुअली। अभी आप देखो यहाँ पर कितना अच्छा अपॉर्चुनिटी है। ये जो ए आर, ए आर जो स्कोर है वो 43 मिलियन, मैंने बताया था पिछले वीडियो में भी, जितना ज़्यादा ए आर रेटिंग हो किसी वेबसाइट्स का टॉप 10 में अगर रैंक कर रहा हो तो आपके लिए अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अगर कम ए आर स्कोर वाला अगर वेबसाइट टॉप 10 में रैंक करता है तो आपको उस कीवर्ड पर काम नहीं करना है, आपको फाइंड आउट करना है ऐसे वेबसाइट जो टॉप 10 में रैंक कर रहे हैं जिसका ए आर स्कोर बहुत ज़्यादा है, एटलीस्ट मिलियन में हो टॉप 10 में, तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी बनता है कि आप भी उसमें रैंक कर पाओगे। अभी देखो यहाँ पर 43 मिलियन बहुत ज़्यादा स्कोर है, आपके लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर 539 के देख रहे हो आप, 7.4 मिलियन, 1.9 मिलियन, बहुत अच्छा। इस कीवर्ड पर अगर आप काम करते हो, I can guarantee you can rank better on this keyword.
इसके अलावा गाइज आप और भी अगर कुछ देखते हो, हेम सीड इसका इन हिंदी 3700 जो है इसका आपको सर्च वॉल्यूम मिल रहा है। और यहाँ पर अगर आप सर्च में अगर देखोगे टॉप टेन में कौन से वेबसाइट से रैंक कर रहे हैं, कीवर्ड डिफिकल्टी इसका ज़ीरो है, ज़ीरो। और सर्च रिजल्ट देखो 3700। अभी देखो पूरा मिलियन में आपको मिलेगा 7.4 million, eight eighty nine million, forty, forty three million, two million. Guys इन keywords पर आप ईजिली रैंक कर सकते हो। अगर आप यहाँ से एक्सपोर्ट कर लो, यहाँ पर आप ऊपर जाओ, जाने के बाद यहाँ से एक्सपोर्ट कर लो और ऐसे ऐसे keywords पर आप काम करो। बहुत हाई वॉल्यूम है और कीवर्ड डिफिकल्टी आपने देखा बिल्कुल ज़ीरो था, ज़ीरो भर भर के भरा हुआ है। आप इसमें किसी भी अगर कीवर्ड पर काम करते हो ईजिली रैंक कर पाओगे। गाइज अगर आपको मेरा वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। मेरे seo वाले प्लेलिस्ट में ज़रूर आप चेक करना, बहुत सारा seo का वीडियोज़ मैं इसमें अपडेट करता हूँ और आगे भी करता रहूँगा। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।